आई याँ मिंग टैन के तो पूछे हिमत उसका तो जोश इतना बढ़ जाता है कि क्या कहें जामी उसको प्रैक्टिस पर ध्यान देने को कहती है और अब यह सब प्रैक्टिस करने लगते हैं और फिर कई दिन बाद अपने बॉक्सिंग लॉप्स पहन कर फैंग्यू को बहुत ही अच्छ ठेट सारे स्नैक्स अग देते हैं और कहते हैं कि खालो बच्चों यह सब तुम्हारे लिए है ये तिनों कन्फ्यूज होकर पोस्ते हैं कि सर आज आपको क्या हो गया है प्रिंसिपल कहते हैं कि मुझे कुछ नहीं हुआ लेकिन तुम तीनों स्कॉलेज की शान हो इसलिए मै पूँ में डाला वा स्नैक निकाल कर निचे रख देती हैं लेकिन फैंग उनका मतलब समझ आती हैं और पूछती है कि क्या कोई इवेंट होने वाला है हाँ हाँ पास के एक स्टेट में एक MMA इवेंट होने वाला है उसमें तुम तीनों को पार्टिसपेट करना है मेरा कहते ह कि यहाँ पिजो टूनामेंट शुरू होने वाला है नहीं नहीं तुमें उस इवेंट में जरूर जाना होगा क्योंकि उस इवेंट के और्गनाइजर्स ने प्रामिस किया है कि वे हमारे कॉलेज को फंड देंगे इतना ही नहीं उस इवेंट में तुम तीनों को देखकर पैंग्यू कहते हैं कि मेंग्टैन को भी तो हमारे साथ चलना होगा, वही हमारा कोच होगा, वई उनों कहते हैं कि मैं भी आउँगा और आपके लिए खाना बराऊँगा, जाओ में कहते हैं कि इसमें सिर्फ चाल लोग ही जा सकते हैं, अगर तुम्हारा चाहो तो अपना साथ लेके जाना चाहती है, तुम टैंशन मतलो हमें तुम पर पूरा परोसा है, तब फैंग्यू को उसके दादा जी कॉल करते हैं, और तुरंट आने को कहते हैं, वो जल्दी जल्दी वहां से चले जाती है, तो वहां दादा जी के साथ उनके फ्रेंड का बेटा शेवी हो अब दादा जी दोनों को अकिला चोड़कर किसी काम का बहाना करके चले जाते हैं, शेवी कहता है कि तुम्हारे दादा जी जाते हैं, हम दोने एक दूसरे को पसंद करें, क्या कल रात तुम मेरे साथ डिनर पर चलोगी, अब इससे पहले वो अपना मूँ बंद करता, फैं तुम्हारे दादा जी को दुख होगा, इस पर फैंग्यू कहती है कि तुम मुझे डिनर पर ले जाते हो ना, तो ठीक है, मैं चलोगी, पर मुझे एक ऐसे रेस्टराण में जाना है, जहां का शेफ फ्रेंच हो, लेकिन वो चैनिस फूर बनाता हो, और अगर तुम्हें ऐस जौमी कहती है कि तुम्हे ये तनी अफरत किस से है? तुम कॉल अटेंड क्यों नहीं करती? फैंग्यू कहती है कि ये मेरा पर्सनल मामला है यार। अब जौमी जित पकड़ लेती है कि फिर तुमको मुझको जरूर बताना पड़ेगा कि ये मामला है क्या। उसी वक्त इशेवी कॉलेज के बाहर फैंग्यू का इंदिजार कर रहा होता है। ये सब सोचकर मिंग्टैन फैंग्यू को कॉल करने जाता है। तब शेवी उसको बुला कर कहता है कि तुम्हारा चेहरा में उसको जाना पेचाना सा लग रहा है। क्या तुम फैंग्यू को जानते हो वो इसी कॉलेज में पढ़ती है और बहुत ही फेमस बॉक्सर भी है। नहीं मैं उनको नहीं जानता ये कहकर मिंग्टैन वहां से जाने लगता है। तब शेवे कहता है कि नजाने ये कैसा कॉलेज है और लड़कियों को फाइटिंग सीखने की क्या सरवत है और इस तरह वान आपस ना बकरा होता है। तब ही मिंग्टैन लोट आता है और कहता है कि तुम मार्शल आर्ट्स को सिर्फ फाइट समझते हो इसलिए तुम्हें उसकी खुबसूरूती समझ में नहीं आती। अब शेवी घुसे में मिंग्टैन को कुछ कहने ही वाला होता है कि फैंग्यों और जामी भी वहाँ जाती है। अब शेवी मिंग्टैन को छोड़कर फैंग्यों से कहता है कि मैं तुम्हारे ले बहुत देड़ से वेट कर रहा था। पैंग्यू कहते है कि मैंने ते तुमसे वेट करने को नहीं आ था ओ, कोई बात नहीं, तुमने वेट करने को नहीं आ था, लेकिन क्या तुम भूल गई की फ्रेंच शेफ जो चैनीज बनाता है हाँ, मैंने ऐसा शेफ रेड़ी कर लिया है मैंने फ्रांस के एक बेहतनी शैप को बुलाया है और उसे चैनीज बनाना भी सिखा दिया उपर से मैंने तुमारे ले एक अलगी मैन्यू कार्ट डेड़ी भी कर दिया है अब जाउमे चौकर कहते है कि यार तुम किस देश के राजा हो जो इतना कुछ कर सकते हो फैंग्यू के लिए तुम इतना खर्च करने के वे त्यार हो वह अब वो फैंग्यू को कहते है कि तब तो तुम्हे इसके साथ जरूर जाना होगा इस पर फैंग्यू जाउमे को घूरती है यार मुझे क्यों घूर रही हो तुमने खुद उससे वादा किया था कि अगर तुम ऐसा कर लोगे तो मैं तुम्हारे साथ डिनर पर जाऊंगी तो अब जाओ ना और ये कहकरो फैंग्यू को जबरदस्ती शेवे की कार मिठा देती है फिर वो मिंठैन से पूसती है की क्या तुम भी हमारे साथ चलोगे वो मना कर दिता है अब शेवे पूसता है की क्या आप इसको जानती है जाओमे कहते हैं की भाध थी अच्छी तरह जानती हो यह हमारा जूनियर तो है और शेञ्वी फिर मिंग टैन को घोड़तावा कार लेकर चला जाता है फैंग्यू को जातेंबी देखकर मिंग टैन बड़ा यöधास होता है और वहाँ से चला जाता है यहां रेस्टान्ट में फैंग्यू के साथ जाव मी भी आई होती है उपर से उसने अपने सारे फ्रेंड्स को भी इन्वाइट किया होता है और कहते हैं कि सब को जितना खाना एक खालो यार आज माज करो आज हमारे बिल्स शेवी भरेगा इसलिए शर्मा मत अपना रेस्टरॉंट समझ कर खुब खाओ अब ये सब देखकर शेवी जरा डगमगा जाता है कि ये हो क्या रहा है जावी करेजिए कि ये सब फैंग्यू के फ्रेंड्स हैं उन्हें बुलाकर मैने गलाती तुन है की ना अब शेवी बना वेटी मुस्कानक लेंगा का ये कि ना बिल्कुट सहीघ है तुमने क्योंकि फैंग्यू के खुशी में ही मेरी खुशी है अब यहां मिंच्टेयन अपनी पार-टा Bhag में होता है और फैंग्यू के बारे में ही सोच रहा होता है इतने में मिया अपने कलब के सारे स्टुटेंट्स को लेकर उसी रेस्टोंड में चले जाती है जहां शेवी फैंग्योड जामी को लेकर आ है वो कहते हैं कि सुनो स्टुटेंट्स आज तुम लोग कोई भी कॉस्टे डिश जितनी मटची जो चाहो खालो सारा फ्री में सबका बिर हमारे शेवी भाईया ही भरेंगे अब तो शेवी की समझ में नहीं आता कि यहां हो क्या रहा है यार मैं फंस गया जैसे ये काफी नहीं था अपना बैयनों भी अपने एडिया के सारे लड़कों को वहाँ पे लेकिया आता है और मैं सब कहते है थैंक शेवी भाईया थैंक यू आपकी महरबानी के लिए और ये कहकर तरे तरे का खाना और्डर करने लगते हैं अब शेवी एकदम इरिटेट होने लगता है लेकिन जावी रुकने का नाम ही नहीं लेती वो और भी कुछ लोगों को फोन करके कहते हैं कि अरे कहा हो अरे दरा जाओ यहां पर मस्ट खाना फ्री में मिल रहा है ऐसा आफ़र दोवारा नहीं मिलेगा अब शेवी को लगता है कि आज उसकी लाखों की जायदाद मिटने वाली है अब पेट भर मुफ्त का खाना का कट जाओ में बहुत ही खुश होती है तब फैंग्यू कहती है मुझे मिंग टैन के लिए बुरा लग रहा है यार वो जरूर मुझस से गुस्सा होगा जाओ में कहती है कि वो गुस्सा की होने लगा और नहीं तो क्या सारी मुस्सीबत के जड़ तुम ही हो जाओ में तुम अरे हम मुझे क्यों बलेम कर रही हो तुम ने तो अपने रोम्यों से मादा किया था कि उसके साथ डिनर पर जाओगी हाँ लेकिन तुमने मुझको जबरस्ती उसकी कार में मिठा दिया था और इस त्रेंड के लड़ाई चल रही होती है और तब फैंग्यू बताती है कि एक दिन रेस्टोर्न मिंग्टैन ने मेरे खातिर जान बुझकर शेवी के ओपर वाइन ग्रा दी थी और उसकी वज़े से मिंग्टैन को नौकरे से भी निकाल दिया गया था अरे तो ये तुमने मुझको पहले क्यों नहीं बताया अगर वो तुम्हारे लिए अपनी नौकरे तक छोड़ने को تयार हो गया था तो तब ही तुमको समझ जाना चाये था तो तुमसे कितना प्यार करता है अब फैंग्यू कहती है कि यार अब मैं क्या करूँ कोई आइडिया तो दे दे ठीक है ध्यान से सुनो अगर मिंग्टैन तुम पर गुस्सा है इसका मतलब यह है कि वो तुमारी बहुत कियर करता है वो जानता है कि तुम शेवी को पसंद नहीं करती अब तुम उसी के साथ रेस्टरॉंट चली गई तो वो तुम पर ज़रूर गुस्सा होगा लेकिन हम कल उसे इस बात के लिए टेस्ट करेंगे पर मुझे लगता है कि गुस्सा होने के साथ साथ वो कल तुमें अपना लब परपोस भी कर देगा अब यहां मिंग्टैन सोच रहा होता है कि शेवी बहुती बुरा लड़का है मुझे ये बात फैंग्यू को बता देनी चाहिए अगले दिन कॉलेज में फैंग्यू प्रेक्टिस कर रही होती है मिंग्टैन वहां आता है और फैंग्यू से कुछ कहने जाता है फैंग्यो भी कुछ एकस्पेक्ट नहीं कर रही होती है लेकिन मिंग्टैन चुप चाफ वार्म अप करने लगता है फैंग्यो फिर पैक्टिस में लग जाती है इतने में जाओ में आकर मिंग्टैन से कहती है कि कल तुम भी रेस्टरंट आये होते तो कितना अच्छा होता वहाँ खाना भहुत ही टेस्टी था फिर वो फैंग्यू से कहती है कि हमें चेक करना चाहिए कि क्या वो शेवी सच में तुम से प्यार करता है कि नहीं इस तरह फैंग्यू से पूछने के बहाने वो मिंग्टैन क मिठ होकर वहां से जाने लगती है एक नट रूकिये मिंग्टैन के आवाज को सुनकर फैंग्यू रूख जाती है लेकिन फिर भी वो कुछ नहीं कहता फैंग्यू पूस्ती है कि क्या तुम कुछ कहना चाहते हो तब मिंग्टैन कहता है कि क्या आपको शेवी पसंद है फैं सच में आपको भी वह बहुत पसंद आएगा इसलिए आप जल्दी से कोई फैसला मत लीजिए अब फैंग्यू पूछती है कि क्या तुम ऐसे किसी इंसान को जानते हो लेकिन अब फिर से मिंग्टैन चूप हो जाता है अब फैंग्यू डिलेक्टली पूछ लेती है कि मैं जि सोचकर वो कहता है कि आपके सवाल का जबाब मैंने जानता है लेकिन इतना जानता हूं कि शेवी वो इंसान नहीं है आपको इस इंसान का इंदिजार करना चाहिए जो आपके दिल को सचे से प्यार करे आपको अपने लवर का इंदिजार करना चाहिए ये कहकर उचला जाता है फैंग्यू सोचती है कि लो इस बार भी अपना मूँ नहीं खोला इसने बता हो यार अगले सीन में जाओ में फैंग्यू को डांड ती है कि अगर वो कुछ नहीं कह पाया तो तुम्हारे मूँ में का चने चब रहे थे तुमने क्यों नहीं कहा कि मिंग्टैन तुम ही वो इ पारे में एक टाउट पूछना चाहती हूँ एक्चुली दूसरे कॉलेज में मेरी एक फ्रेंड है उसे अपने जूनियर से प्यार है और लगता है जूनियर को भी मेरी फ्रेंड से प्यार है तब मेरी फ्रेंड का दूसरा फ्रेंड जबर दस्ती उसे कॉलेज से लेके गया लेकिन वो उतना अच्छा ललका नहीं है अब फैंग्यू अपने आंकों से जाओमी को डांटती है कि इसके आगे मत बोल मत बोल वरना मिंग्टैन को पता चल जाएगा लेकिन जाओमी रुखती नहीं और कहती है तो अब तुम ही बताओ कि क्या उस जाओमी को पंच करती है और जाओमी धड़ करके नीचे गड़ जाती है और तब फैंग्यू कहती है कि इसने कल राद कुछ जादा ही खा लिया था इसलिए इसको ब्रेन में कुछ प्राबलम आ गई है और ये कहकर उस जाओमी को उठा कर मुझ से प्यार करता है या नहीं अब यहां मिंग्टैन में थीम पार की फोडोस को देखकर कहता है कि जूनियर को पज़ेजिव जरूर होना चाहिए अब अगले दिन फैंग्यू की दादा जी उसको बताते हैं कि तुम्हें जरा जल्दी कोच बन कर जा रहे हो मिंग्टैन हाँ में जवाब देता है और पूछता है कि आप तो बहुत एक्सपिरियंस्ट हैं क्या आप मुझको कोई टिफ्स देंगी रैफरी बताते हैं कि टॉप फाइटर से को इनलाइस करेगा अब यह सोच कर वो सीधे उस कॉलेज में पहुंच जाता है और उन्हें प्रैक्टिस करते वे देखता है और दोस्तों इसी के साथ ही एपिसोड यहां पर खत्म होता है दोस्तों इसके आगे क्या हुआ यह अगले पार्ट में देखेंगे और अगर स्रीज अची लग रही है और एक्स्मिनेशन और वीडियो अची लग रही है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब आभी कर दे बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक ले गुड़ बाई अपना ख्याल रख कि ओिन अरो सुति Apache गाफASE है तोफ प्रड़ स Раз् quir है पोस्ति लियो वाण सेपίνव इmith बात कि ल annoy ऑ़ जो को सर दोची है यह है नह हैं